जय हिंद बच्चों, क्या हाल है भाई? बेटा आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इंग्लिश में दिक्कत यह है बच्चों को कि इंग्लिश में सबसे ज्यादा मार्क्स कैसे करें, मैक्सिमम मार्क्स हम कैसे लाएं इंग्लिश में, वो सारी बातें हम करेंगे। चार से पांच मिनट की वीडियो है, सारे बच्चे लास्ट तक बने रहेंगे भाई, ठीक है। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इंग्लिश को कैसे पढ़ेंगे, कैसे क्या करना है, क्या नहीं करना है आपको, ठीक है भाई। सारे बच्चे सुनेंगे। देखो सबसे पहले क्या है, बच्चों को दिक्कत ये होती है कि सिलेबस, सबसे पहले तो आपको सिलेबस कंप्लीट करना है भाई। क्या कंप्लीट करना है आपको? सिलेबस। इंग्लिश का जब तक आप सिलेबस कंप्लीट नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं हो पाएगा भाई। दिक्कत क्या है, स्टार्टिंग में बच्चा जोश दिखाएगा, वो एसबीए कर लिया उसने, बेसिक क्लास पढ़ ली, फिर वो पढ़ता नहीं है। तो सबसे पहले तो आपको basic class, SBA, time and tense, जो भी चैप्टर हमने करा रखे हैं यूट्यूब पर, और आपको पता है कि यूट्यूब पे हमारी क्लास लगी हुई है, यूट्यूब पे हम डेली पढ़ाते ही हैं, वो आपको वहां से क्लास लेनी है। सबसे पहले आपको सिलेबस कंप्लीट करना है बेटा, सिलेबस कंप्लीट करना है। अब दिक्कत यह है कि सिलेबस में हम क्या क्या पढ़ें, तो मेन मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है मैं वो आपको मैं बता देता हूं। एक तो बेटा जो मेरी बेसिक क्लास है ना, वो आपको कंप्लीट करनी है। सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन आपको मिलता है बेसिक क्लास से, एनडीए में और सीडीएस में भी, चाहे एसएससी का एग्जाम हो, डायरेक्ट क्वेश्चन मिलते हैं बेसिक क्लास से, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पढ़नी है। और एक आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट को ढंग से पढ़ना है। मैं आपको वो बता रहा हूं जो चैप्टर आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन कौन से हैं वो आपको पढ़ने पड़ेंगे। एक तो बेसिक क्लास है, एक एसबी है, एक आपका बेटा टाइम एंड टेंस है, ये आप ढंग से पढ़ें, ठीक है। एक चैप्टर आपके पास कंजक्शन, और एक है आपके पास प्रोनाउन, और एक प्रीपोजिशन। अगर ये चैप्टर आपने ढंग से कर लिए ग्रामर में, ग्रामर का पोर्शन है भाई ये, अगर ये आप, आपने चैप्टर ढंग से पढ़ लिए, basic class, subject verb agreement, time and tense, conjunction, pronoun और प्रीपोजिशन। एक नाउन टॉपिक है, नाउन से क्वेश्चन ज्यादा नहीं आते हैं, हल्के क्वेश्चन आएगा नाउन से आएगा तो, तो हल्का वाला क्वेश्चन यहां से बेसिक क्लास से हो जाएगा मेरी से। जो मेरी बेसिक क्लास है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, रामबाण है इंग्लिश के लिए। चौदह से पंद्रह दिन पढ़ाता हूं बेसिक क्लास में, और ये मान लो कि बेसिक क्लास से डायरेक्ट क्वेश्चन मिलते हैं आपको एग्जाम में, आप चेक भी कर सकते हैं कोई भी एग्जाम उठा के। ऐसे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट जो भी टॉपिक है जो मैंने यूट्यूब पे पढ़ाए पढ़ाए हैं आपको और पढ़ा रहा हूं यूट्यूब पे मैं आपको, तो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट है, टाइम एंड टेंस है। मैं रूल से बेटा इंग्लिश नहीं पढ़ाऊंगा आपको, रूल एक भी कराता नहीं हूं आपको, बिल्कुल कॉन्सेप्ट से पढ़ाते हैं। आपको पता भी होगा, जो बच्चे यूट्यूब से क्लास लेते हैं उनको पता भी है, ठीक है। ये मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है। आपके पास एक नाउन टॉपिक रह गया, उससे थोड़ा बहुत पढ़ लेना, काम चल जाएगा उससे आपको, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात ये रही कि आपको सिलेबस कंप्लीट करना है बेटा, फिर आपको रिवीजन करना है। बच्चे क्या करते हैं, रिवीजन नहीं करते हैं। होता क्या है, देखो सुनेंगे सारे बच्चे, होता क्या है, जैसे मान लो रिवीजन आप कर रहे हो तो आपने पहले एसबीए पढ़ा, फिर टाइम एंड टेंस पढ़ा, फिर प्रोनाउन पढ़ा, फिर कंजक्शन पढ़ा, ठीक है। अब कंजक्शन आप पढ़ रहे हो तो इसको भूल जाओगे, आप भूल जाओगे नहीं भूल जाओगे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, रिवीजन बहुत जरूरी है। अगर रिवीजन नहीं करोगे तो दिक्कत आ जाएगी। तो हर सैटरडे संडे को जो आपने इंग्लिश पढ़ी है उसका रिवीजन करें। सबसे मेन इंपॉर्टेंट है पीवाईक्यू। जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए और रिवीजन आप एक बार कर लें, जब आप एक बार रिवीजन कर लें तो सबसे फिर बाद में आपको लगाने हैं पीवाईक्यू, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने होंगे आपको।
जो पांच से छह साल के एनडीए में, जब आप एनडीए की तैयारी कर रहे हैं तो एनडीए के लगाओगे, जो बच्चे सीडीएस वाले हैं वो सीडीएस के लगाएंगे। तो जो भी आप तैयारी कर रहे हैं पांच से छह साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ, जिससे आपको पता लगे क्या है क्या नहीं है, ठीक है ना, ठीक है। जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा लोगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से एक और फायदा है कि आपका रिवीजन होता रहता है, आपको फिर ऐसा नहीं करना पड़ेगा कि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट द्वारा से पढ़ना पड़ रहा है, टाइम एंड टेंस द्वारा से पढ़ना पड़ रहा है, ऐसा नहीं होगा। क्योंकि जब आप पीवाईक्यू लगा रहे होते हैं तो वहां पे आपको एसबीए का क्वेश्चन मिलेगा, बेसिक का भी मिलेगा, टाइम एंड टेंस का भी मिलेगा, कंजक्शन का भी मिलेगा, प्रोनाउन का भी मिलेगा, सारे टॉपिक आपको मिलेंगे, है ना। वैसे यूपीएससी में दस से बारह चैप्टर है इंग्लिश के जो आपको पढ़ने होते हैं, लेकिन बेटा ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपको करने पड़ेंगे। और इंग्लिश में बेटा मैक्सिमम मार्क्स तभी आपके आएंगे जब आपका सिलेबस कंप्लीट होगा, रिवीजन करेंगे आप और पीवाईक्यू लगाएंगे। देखो भाई, मेहनत का कोई शॉर्टकट तो होता नहीं है। मैं आपसे कह दूं बेटा ये कर लो और काम हो जाएगा, नहीं हो पाएगा ना भाई, मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है ना, ठीक है। अगर आप मेहनत करेंगे बेटा और अगर आपका सिलेबस कंप्लीट है, सारी चीजें कंप्लीट हैं, तो आपका सिलेक्शन पक्का होगा। और बेटा गवर्नमेंट जॉब के लिए आपको पता है, गवर्नमेंट जॉब के लिए आपको यही पता है कि इंग्लिश से काम नहीं चलेगा, कि मैथ से ही काम नहीं चलेगा। इंग्लिश है, मैथ है, जीएस है, रीजनिंग है, जो भी आपके सिलेबस में है। एनडीए में रीजनिंग नहीं आती है, एनडीए में जीएस है, इंग्लिश है, मैथ है, साइंस है, ये आती है, वो आपको ढंग से पढ़नी पड़ेंगी। ये नहीं आपने साइंस ही साइंस पढ़ लिया, मैथ ही मैथ पढ़ लिया, सारे सब्जेक्ट आपको ढंग से पढ़नी पड़ेंगी, हाँ है ना। और बेटा हम यूट्यूब पे हमारी क्लास लगी हुई है, मैं आपको दिखा देता हूं एक बार। यूट्यूब पे क्लास हमारी चलती रहती है, दो दिन बुक ऐप चलती है, तीन दिन ग्रामर चलती है, और बहुत ही शानदार तरीके से पढ़ाते हैं। ये नहीं है कि फ्री का बैच है वो तो हल्के में ले आप उसे, बहुत मस्त तरीके से पढ़ाते हैं यूट्यूब पर हम, आप देख भी सकते हैं यूट्यूब पे, मैं आपको दिखा देता हूं। देखो जैसे ये क्लास लगी हुई है मेरी, देखो पार्ट टू, यहाँ पे क्लास फिफ्टीन क्लास चल रही है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट चल रहा है फिलहाल। टाइमिंग जो रहती है बेटा इंग्लिश की वो सुबह नौ से दस रहती है, नौ से दस रहती है, जिसमें मंडे को, ट्यूसडे को, फ्राइडे को मैं इंग्लिश पढ़ाता हूँ, थर्सडे को और सैटरडे को मैम इंग्लिश पढ़ाती हैं, वो क्या पढ़ाती हैं वो। तो क्लास आपकी लगी हुई है, आप बेटा सारे बच्चे यहाँ देख सकते हैं। और मजाक नहीं कर रहा हूं, इंग्लिश में वास्तव में रूल नहीं होते हैं, अगर रूल होते तो मैं लिखाता। और आप चेक भी कर सकते हैं, बेसिक क्लास मैंने आपको पढ़ाई होगी। बेसिक क्लास का मतलब है ये मान लो कि सिक्स क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की एनसीईआरटी बेसिक क्लास जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर उनको वो आप क्लास आपने देख ली है तो ये मान लो कि कोई भी चैप्टर में एक भी रूल याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है भाई। तो मैं उम्मीद करता हूं सारे बच्चे समझ गए होंगे। तो आपको पहले सिलेबस कंप्लीट करना है, फिर रिवीजन करना है, फिर मॉक टेस्ट लगाने हैं, पीवाईक्यू लगाने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आपके बात समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में बता के जाना, ठीक है भाई। मिलते हैं आगे। जय हिंद, जय भारत।